भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं Prime TV. कहने को हर साल कुछ खास लेकर आता है, पर साथ ही बीते हुए साल की कुछ टीस भी मन में बनी रहती है। हर बीते हुए साल की कुछ अच्छी यादें होती हैं तो कुछ बुरी, पर साल 2021 की तस्वीर में दर्द ज्यादा तो खुशी कम। अगर घटनाओं की बात करें तो उसमें कुछ सामाजिक है तो कुछ आर्थिक, कुछ धार्मिक तो कुछ राजनैतिक, पर घटनाएं तो घटनाएं ही होती हैं और देश में हुई हर घटना का जुड़ाव आम जनता से है और खास तौर पर राजनैतिक घटनाओं का सीधा असर जनता पर पड़ता है, क्योंकि घटना घटती है तो उसका असर पड़ना तो लाजमी ही है। वैसे अगर बीते कुछ पांच सालों पर नजर डालें तो निश्चित रूप से जब से सोशल मीडिया का वर्चस्व बढ़ा है तब से जिनकी दिलचस्पी राजनीतिक घटनाओं में होती थी वो भी अब दिलचस्पी लेने लगे हैं, जिससे राजनीतिक घटनाओं के दायरों और प्रभाव दोनों पर बढ़ोतरी हुई है। अब बात कर ले बीते साल की, तो बीता साल कुछ 2020 की तरह ही रहा था, जहां कोरोना के चलते लॉकडाउन भी रहा तो सबसे ज्यादा नुकसान आम जनता को यानी कोरोना की दूसरी लहर से बड़ी संख्या में लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। अब अगर राजनीतिक घटनाओं के क्रम की बात करें तो कई तरह की घटनाएं इस दौरान घटी। अब इन घटनाओं के प्रभाव के क्रम में हम उन घटनाओं पर नजर डालते हैं। अगर सबसे बड़ी राजनीतिक घटना की बात करें तो सबसे बड़ी घटना रही केंद्र सरकार द्वारा तीनों कृषि कानून को वापस लेने का ऐलान करना। आपको बताते चले कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश में झांसी महोबा के दौरे पर थे, उन्होंने सारे अंदाजों को पीछे छोड़ते हुए तीनों कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर दिया। पीएम मोदी ने 19 नवंबर को सुबह देश के नाम अपने संदेश में कहा कि ये तीनों कृषि कानून किसानों के हित में लाए गए थे, लेकिन शायद सरकार किसानों को अपनी बात समझाने में असमर्थ रही, इसलिए मैं इन कानूनों को वापस लेने की घोषणा करता हूं। और इसके साथ ही किसान संगठनों के भारत सरकार के सहमति पत्र पर सहमति जताते हुए किसान आंदोलन को खत्म करने का ऐलान कर दिया और 11 दिसंबर को इस मैराथनी आंदोलन को खत्म कर किसान संगठन अपने अपने राज्य में लौट गए। हालांकि इस आंदोलन को खत्म करते वक्त किसान नेता राकेश टिकैत ने भी ये कहा कि हम हर माह सरकार के वादों की समीक्षा करेंगे, अगर हमको फिर ठगने की कोशिश की गई तो हम फिर आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे।
अब बात करते हैं दूसरी बड़ी घटना की। वो खबर है जिसके चलते कई बड़े कयास गड़बड़ा गए, यानी 2020 में हुए पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव। यह विधानसभा चुनाव असम, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और केंद्र शासित प्रदेश पांडुचेरी में 27 मार्च से 29 अप्रैल 2021 तक कराए गए थे। पांच राज्यों में तीन राज्यों में मौजूदा सरकार ने जीत हासिल की, जबकि दो जगह सत्ता परिवर्तन देखने को मिला है। किस राज्य में क्या नतीजा रहा वो भी देख लेते हैं। पांच राज्यों में सबकी नजर पश्चिम बंगाल पर टिकी थी, जहां भाजपा ने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था, लेकिन लंबी लड़ाई के बाद भी बीजेपी जीत हासिल नहीं कर सकी। ममता बनर्जी का जादू एक बार फिर चला और तृणमूल कांग्रेस लगातार तीसरी बार बंगाल की सत्ता पर काबिज हो गई, जबकि बीजेपी 80 के नीचे सिमट गई। तो उसका अब तक का शानदार रिकॉर्ड है। बंगाल में इस बार चौंकाने वाली बात यह भी है कि कांग्रेस और लेफ्ट का तो खाता भी नहीं खुल पाया, जबकि बीजेपी सबसे बड़ा विपक्षी दल बन गई। दक्षिण के दुर्ग में सबसे कांटे की लड़ाई तमिलनाडु में देखने को मिली। यहाँ पर सत्ताधारी अन्ना द्रमुक के चुनाव हार गई, जबकि द्रमुक की अगुवाई वाला गठबंधन जीत गया है। पहली बार राज्य में जयललिता करुणानिधि के गैर मौजूदगी में चुनाव हुआ और एम के स्टालिन ने बाजी मार ली। हालांकि चुनाव से पहले जिस तरह से एक तरफा मुकाबले के कयास लगाए जा रहे थे और इससे उससे इतर अन्नाद्रमुक ने तगड़ी फाइट दी। तमिलनाडु में इस बार भी बीजेपी का कोई खास जादू नहीं चला। पूर्वोत्तर में भारतीय जनता पार्टी लंबे वक्त से खुद को मजबूत करने में जुटी थी। अब असम के चुनावों ने उनकी मेहनत पर मोहर लगा दी। बीजेपी लगातार दूसरी बार सत्ता में आई है और उसने कांग्रेस के हर प्लान को फेल कर दिया। कांग्रेस प्रियंका गांधी वाड्रा, भूपेश बघेल ने लंबे वक्त तक असम में पांव जमाए और कांग्रेस की नैया पार लगाने की कोशिश की, लेकिन हेमंता बिस्वा शर्मा के जादू के आगे उनकी एक न चल सकी। असम में सीएए एनआरसी का मुद्दा जोरों पर था, लेकिन बीजेपी को यहां सफलता मिली। देश में इस वक्त केरल ही ऐसा राज्य है जहां पर लेफ्ट की सरकार है। एक बार फिर यहां पर पिनराई विजयन की अगुवाई में लेफ्ट का जादू चला और केरल में लगातार दूसरी बार उनकी सरकार बन गई। कांग्रेस राहुल गांधी यहां से सांसद है। ऐसे में उम्मीद थी कि कांग्रेस की अगुवाई वाले गठबंधन को कुछ लाभ मिलेगा, लेकिन ऐसा हो नहीं सका और पिनराई विजयन के आगे हर कोई फेल दिखा।
तो वहीं पांडिचेरी में बड़ी सफलता हासिल करते हुए भाजपा और सहयोगी दल की सरकार बन गई, जो कि राजनीतिक लिहाज से बहुत फायदेमंद है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने दिया पंजाब के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा। पंजाब कांग्रेस में लंबे समय से चल रहे कलह के बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह ने 18 सितंबर को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने की वजह बताते हुए कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने मुझे पिछले दो महीनों में तीन बार अपमानित किया था। दरअसल 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद से ही नवजोत सिंह सिद्धू और अमरिंदर सिंह आमने-सामने थे। दोनों की लड़ाई में कांग्रेस पार्टी दो धड़ों में बट गई थी और नतीजन कैप्टन को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा और साथ ही साथ चरणजीत सिंह चन्नी बने पंजाब के नए मुख्यमंत्री। चमकौर साहिब से तीन बार के विधायक चरणजीत सिंह चन्नी ने पंजाब के 27वें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफा देने के बाद चन्नी ने सीएम पद का चार्ज संभाला। कांग्रेस ने दलित मुख्यमंत्री बनाकर अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले दलित वोटरों को साधने की कोशिश की। चन्नी राज्य में दलित मुद्दों को उठाने में मुखर रहे और उन्होंने कैप्टन अमरिंदर सिंह के खिलाफ बगावत भी की थी। इसके अलावा वे राहुल गांधी के बेहद करीबी माने जाते हैं। इसके साथ ही इस साल की चौथी बड़ी घटना, बीजेपी द्वारा पाँच राज्यों में मुख्यमंत्री को बदला गया। बीजेपी के शासन वाले राज्यों में पिछले साल भर के अंदर जहाँ उत्तराखंड में दो बार मुख्यमंत्री बदल गए, वहीं कर्नाटक, असम और अब गुजरात में मुख्यमंत्री का चेहरा बदल दिया गया। गुजरात में रूपाणी की जगह भूपेंद्र पटेल, तो उत्तराखंड में बीजेपी ने कुछ ही महीने के भीतर दो बार मुख्यमंत्री बदल दिए। सबसे पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत को हटाकर उनकी जगह तीरथ सिंह रावत को मुख्यमंत्री बनाया। बीजेपी को लगा कि त्रिवेंद्र सिंह रावत के नेतृत्व में पार्टी अपना जनाधार खो देगी, इसलिए नए सीएम के तौर पर तीरथ सिंह रावत को सामने लाया गया। लेकिन तीरथ सिंह रावत मुश्किल से चार महीने ही कुर्सी पर रह पाए थे कि एक बार फिर केंद्रीय नेतृत्व के फरमान ने उनकी सीएम की कुर्सी ले ली। पार्टी को लगा कि तीरथ को सीएम बनाने का फैसला गलत था। इसके बाद मार्च में कुर्सी संभालने वाले तीरथ जुलाई की शुरुआत में ही अपना पद खो बैठे। आला कमान ने उनकी जगह पुष्कर सिंह धामी को उत्तराखंड की कमान सौंप दी। कर्नाटक में भी बीजेपी ने येदियुरप्पा जैसे कदवार नेता को सीएम पद से हटवाकर बसवराज बोम्मई को सीएम बना दिया। येदियुरप्पा को मौजूदा सरकार के दो साल पूरा होने के मौके पर अपने इस्तीफे का ऐलान करना पड़ा। तो वहीं असम में भारतीय जनता पार्टी ने बिल्कुल अलग दांव चला। वहां विधानसभा चुनाव पिछले पांच साल से मुख्यमंत्री रहे सर्वानंद सोनोवाल के नेतृत्व में लड़ा गया। लेकिन चुनाव परिणाम आने के बाद जब सीएम पद की बात आई तो उसमें हेमंत बिस्वा शर्मा ने सोनोवाल की पटखनी दे दी। पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने सोनोवाल की जगह हेमंत बिस्वा शर्मा को असम का मुख्यमंत्री बना दिया। माना जाता है कि विचारधारा के प्रति ज्यादा प्रतिबद्धता और पूर्वोत्तर में पार्टी के विस्तार में अहम भूमिका निभाने के चलते हेमंत बिस्वा शर्मा सर्बानंद सोनोवाल पर भारी पड़े। पांचवी बड़ी घटना रही मोदी मंत्रिमंडल की, जहां बड़ा बदलाव किया गया, कई नए चेहरों को जगह मिली। आपको बता दें कि 8 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना मंत्रिपरिषद का विस्तार किया, साथ ही कैबिनेट में फेरबदल भी किया गया। इसमें 36 नए चेहरों को शामिल किया गया, जबकि 7 वर्तमान राज्य मंत्रियों को प्रमोट कर मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। 8 नए चेहरों को भी कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया। नए मंत्रिपरिषद में शामिल किए गए सभी 43 सदस्यों को शपथ दिलाई गई और इन 12 मंत्रियों को हटाया गया, जिनके नाम हैं रविशंकर प्रसाद, प्रकाश जावड़ेकर, थावरचंद गहलोत, रमेश पोखरियाल निशंक, डॉक्टर हर्षवर्धन, सदानंद गौड़, संतोष, बाबुल सुप्रियो, संजय धोत्रे, रतनलाल कटारिया, प्रताप चंद सारंगी, देबोश चौधरी, इनको हटा दिया गया, जिसमें राजनीतिक दलों द्वारा कहा गया कि अंदाजा लगाया गया कि इनके सुस्त रवैये के कारण इनको हटाया गया। लेकिन बीजेपी का कहना था आने वाले चुनाव और बड़ी जिम्मेदारी देने के लिए इनको पदमुक्त किया गया है। छठवीं बड़ी घटना बंगाल चुनाव कर उससे जुड़ी हिंसा। आपको बता दें, इस साल पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी की शिकस्त इस साल की सबसे प्रमुख राजनीतिक घटना मानी जाती है। लेकिन ममता बनर्जी के नेतृत्व वाली तृणमूल कांग्रेस के लगातार तीसरी बार सत्ता में लौटने के बाद राज्य में हिंसा भड़क गई। विपक्ष ने इस हिंसा के लिए टीएमसी को जिम्मेदार ठहराया। वहीं टीएमसी ने इस घटना को विपक्ष की साजिश बताया। बाद में कलकत्ता उच्च न्यायालय ने हिंसा के पीड़ितों को मुआवजा देने में विफल रहने के लिए पश्चिम बंगाल सरकार की खिंचाई की थी और ये घटना क्रम बहुत समय तक चलता रहा, जिसमें बंगाल की मुख्य सचिव और कलकत्ता के पुलिस कमिश्नर भी काफी चर्चित हुए। 2021 की सातवीं बड़ी घटना, लाल किले का हुआ अपमान, जिसमें किसान आंदोलन के चलते किसानों के ट्रैक्टर मार्च के दौरान लाल किले पर हिंसा, केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली की सीमाओं पर धरने पर बैठे किसानों ने 26 जनवरी को राजधानी में ट्रैक्टर मार्च निकाला। इस ट्रैक्टर मार्च के दौरान दिल्ली में कई जगह किसानों और पुलिस के बीच टकराव भी देखने को मिला। वहीं बड़ी संख्या में किसान दिल्ली के लाल किले पर पहुंचे और वहां धार्मिक ध्वज लहराया। इस घटना के बाद पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए कई लोगों को गिरफ्तार किया और काफी समय तक ये मामला गर्माता रहा, क्योंकि मामला देश की राजधानी दिल्ली और लाल किले से जुड़ा हुआ था, जहां केवल और केवल राष्ट्रीय ध्वज ही फहराया जाता है। इस साल की आठवीं बड़ी घटना है जो अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम के नाम नरेंद्र मोदी स्टेडियम हुआ। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दुनिया के सबसे बड़े विशाल क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया। इस स्टेडियम का नाम अब मोटेरा से बदलकर पीएम नरेंद्र मोदी के नाम पर कर दिया गया। यह stadium Sardar Vallabh Bhai Patel sports enclave का हिस्सा होगा, जिसके लिए राष्ट्रपति ने भूमि पूजन किया है। इस स्टेडियम के निर्माण पर करीब 800 करोड़ रुपए की लागत आई है और यह तिरसठ एकड़ में फैला है, जो कि ओलंपिक साइज के 32 फुटबॉल मैदान के बराबर है। स्टेडियम के निर्माण पर करीब 800 करोड़ रुपए की लागत आई है और यह तिरसठ एकड़ में फैला है, जो कि ओलंपिक साइज के 32 फुटबॉल मैदान के बराबर है। हालांकि इस नामकरण पर बहुत राजनीति हुई। आपको बता दें कि राजनीति केवल इसी नामकरण पर नहीं, जहां-जहां बीजेपी सरकार के द्वारा प्राचीन नामों को दोबारा स्थायित्व दिया गया, वहां विपक्ष ने खुलकर हंगामा किया। 2021 की नौवीं बड़ी घटना, इस साल 3 अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में प्रदर्शनकारी किसानों पर एक थार गाड़ी चढ़ा दी गई, जिसमें 4 किसानों की मौत हो गई। इस हिंसा में कुल 8 लोग मारे गए। इस कांड में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्रा को आरोपी बनाया गया, जो कि फिलहाल जेल में बंद है। पर इस मामले पर हुआ बवाल इस साल का बड़ा राजनीतिक बवाल साबित हो चुका है और हो भी क्यों ना, इस बवाल पर उत्तर प्रदेश खास चर्चा में आ गया था और विपक्ष में इस मुद्दे पर लाभ लेने की होड़ सी मच गई थी, जिसमें राजनीतिक पार्टियों के दायित्व नेतृत्व में कूद भी गया। और तो और कई प्रदेशों ने मुख्यमंत्री ने तो लखीमपुर का दौरा भी कर लिया था। फिलहाल ये मुद्दा आज भी गर्म ही है और विपक्ष और किसान संगठन लगातार अजय मिश्रा टेनी, जो कि केंद्र सरकार में राज्य मंत्री हैं, उनके इस्तीफे की लगातार मांग कर रहे हैं। और 10वीं साल की बड़ी घटना है वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 13 दिसंबर को अपने संसदीय क्षेत्र में यानी वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन किया। आपको बता दें, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की आधारशिला प्रधानमंत्री ने 8 मार्च 2019 को रखी थी। यह कॉरिडोर वाराणसी के प्रसिद्ध काशी विश्वनाथ मंदिर को गंगा नदी ललिता घाट से जोड़ता है। अगले साल होने वाले यूपी चुनाव को देखते हुए इस कॉरिडोर को सियासी तौर पर भी काफी अहम माना गया, क्योंकि अयोध्या में राम मंदिर निर्माण शुरू होने के बाद काशी विश्वनाथ कॉरिडोर भी अहम माना जाता है। खैर, ये तो रहे सियासी आंकड़े और घटनाएं, पर इनसे कहीं ज्यादा जरूरी है मानव जीवन को बचाना, क्योंकि जिस तरह से साल के अंत में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, उससे जनता को भी बचाना है। इसलिए आम जनता को ये भी ध्यान देना होगा कि राजनीतिक रुचि अपनी जगह है, राजनीतिक प्रेम अपनी जगह है, पर सबसे ज्यादा जरूरी है मानव जीवन, जिसको हमें बचाना है, और सबसे बड़ा धर्म यानी मानव धर्म का भी निर्वाह करते रहना है, क्योंकि अगर मानव ही नहीं होगा तो कैसे धर्म बचेगा और कैसे होगी राजनीति। इसलिए इस साल की राजनीतिक घटनाओं से सबक लेते हुए कोशिश करनी है कि राजनीतिक व्यवस्था से देश को लाभ ही हो, ना कि नुकसान, क्योंकि कुछ हो ना हो देश तो अपना ही है। और उम्मीद करती हूँ आने वाला साल यानी 2022 में नए राजनीतिक घटनाक्रमों को जन्म देते हुए इतिहास की नई इबारत लिखी जाए और हमारा देश विश्वगुरु बनने की राह में और आगे बढ़ सके। Prime TV की इस खास रिपोर्ट में फिलहाल बस इतना ही। और अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।